मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार। कोरोना के प्रभाव से हमारी मन की बाद भी अच्छूती नहीं रही है। जब मैंने पिछली बार आपसे मन की बात की थी, तब पैसेंजर ट्रेने बन थी, बसे बन थी, हवाई सेवा बन थी, इस बार बहुत कुछ खुल चुका है। यानि अर्थ वबस्ता का एक बड़ा हिस्सा अब चल पड़ा है, खुल गया है। ऐसे में हमें और जादा सतर्क रहने की आवशक्ता है। दोगज की दूरी का नियम हो, मुँपर मास्क लगाने की बात हो, हो सके वहां तक घर में रहना हो, ये सारी बातों का पालन उसमें जराभी डिलाई नहीं बरदनी चाहिए। देश में सबके सामुहिक प्रयासों से कोरोना के खिलाप लड़ाई बहुत मजबूती से लड़ी जा रही है। जब हम दुनिया की तरफ देखते हैं तो हमें अनुभव होता है कि वास्तों में भारत वास्यों की उपलब्ति कितनी बड़ी है। हमारी जन संख्या जादातर देशों से कई गुना जादा है। हमारे देश में चोनौतियां भी भिन प्रकार की है। लेकिन फिर भी हमारे देश में कोरोना उतनी तेजी से नहीं प्हल पाया, जीतना दुनिया के अन देशों में फैला। कोरोना से होने वाले मृत्युदर भी हमारे देश में काफी कम है जो नुक्षान हुआ है उसका दुख हम सब को है लेकिन जो कुछ भी हम बचा पाए है वो निश्चित तोर पर देश की सामुहिक संकल्प शक्ति का ही प्रणाब है इतने बड़े देश में हर एक देश वासिन खुद इस लड़ाय को लड़ने की ठानी है यह पूरी मुहिम पीपल डिवन है साथियों देश वासियों की संकल्प शक्ति के साथ एक और शक्ति इस लड़ाय में हमारी सबसे बड़ी ताकत है वो है देश वासियों की सेवा शक्ति वास्तों में इस महामारी के समय हम भारत दिखा दिया है कि सेवा और त्याग का हमारा विचार केवल हमारा आदर्श नहीं है बलकि भारत की जीवन पद्धती है और हमारी यहां तो कहा गया है सेवा परमो धर्मा है सेवा स्वयम में सूख है सेवा में ही संतोष है आपने देखा होगा कि दूसरों की सेवा में लगे उसके जीवन में कोई डिप्रेशन या तनाव कभी नहीं दिखता। उसके जीवन में जीवन को लेकर उसके नजरिये में भरपूर आत्मविश्वास, सकारत्वक्ता और जीवन्दता प्रतिपल नजर आती है। साथियों, हमारे डॉक्टर्स, नर्सिंग स्टाफ, सफाई कर्मी, पूलीस कर्मी, मिडिया के साथी, ये सब जो सेवा कर रहे हैं, उसकी चर्चा मैंने कई बार की है। मन की बात में भी मैंने उसे जिक्र किया है, सेवा में अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोगों के संख्या अंगिनत है। ऐसे ही एक सज्जन है तमिलनाडू के सी मोहन, सी मोहन जी मदुरे में एक सलून चलाते हैं, अपनी महनत की कमाई से इन्हों ने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए पांच लाख रुपे बचाये थे। लेकिन इन्हों ने ये पूरी राशी इस समय जरुरत मंदों गरीबों की सेवा के लिए खर्च कर दी। इसी तरह अगरतला में ठेला चला कर जीवनियापन करने वाले गौतम दास जी अपनी रोज मरा की कमाई की बचत में से हर रोज दाल चावल खरित कर जरुरत मंदों को खाना खिला रहे हैं। देश के सभी इलाकों से विमेन सल्फ हल गुरुप के परिश्णम की भी अंगिनत कहानिया इन दिनों हमारे सामने आ रही हैं। गावों में छोटे कस्पों में हमारी बहने बेटियां हर दीन हजारों के संख्या में मास्क बना रही हैं। तमाम सामाजिक संस्ताय भी इस काम में इनका सयोग कर रही हैं। साध्यों ऐसे कितने ही उधारान हर दिन दिखाई और सुनाई पड़ रहे हैं। कितने ही लोग खुद भी मुझे नमो एप और अन्य माध्यमों के जरिये अपने प्रयासों के बारे में बता रहे हैं। कई बार समय की कमी के चलते मैं बहुत से लोगों का, बहुत से संगठनों का, बहुत सी संस्ताओं का नाम नहीं ले पाता हूँ। सेवा भाव से लोगों की मदद कर रहे ऐसे सभी लोगों की मैं प्रसंसा करता हूँ उनका आदर करता हूँ उनका तहे दिल से अभेनदन करता हूँ मेरे प्यारे देशवासियों एक और बात जो मेरे मन को चूग गई है वो है संकट की इस घड़ी में इनोवेशन तमाम देशवासी गावों से लेकर शहरों तक हमारे छोटे व्यपारियों से लेकर स्टार्ट अप तक हमारी लेप्स कोरोना के खिलाब लड़ाई में नए नए तरीके इज़ात कर रहे हैं नए नए इनोवेशन कर रहे हैं जैसे नासिक के राजेंदर आदव का उधान बहुत दिल्चस्प है राजेंदर जी नासिक में सतना गाउं के किसान है अपने गाउं को कोरोना संक्रमन से बचाने के लिए उन्होंने अपने ट्रेक्टर से जोड़कर एक सेनिराइजेशन मशीन बना ली है और ये इनोवेटिव मशीन भहुत प्रभावी तरिके से काम कर रही है इसी तरह मैं सोशेल मीडिया में कई तस्वीरे देख रहा था कई दुकानदारों ने दोगज की दूरी के लिए दुकान में बड़े पाइपलाइन लगा लिये हैं जिसमें एक छोर से वो उपर से सामान डालते हैं और दूसरी छोर से ग्रहाक अपना सामान ले लेते हैं इस दोरान पढ़ाई के ख्षेत्र में भी कई अलग-अलग इनोवेशन सिख्षकों और चात्रों ने मिलकर किये हैं ऑनलाइन क्लासिस वीडियो क्लासिस उसको भी अलग-अलग तरीकों से इनोवेट किया जा रहा है कोरोना की वैक्सिन पर हमारी लेव्स में जो काम हो रहा है उस पर तो दुनिया भर की नजर है और हम सब की आशा भी किसी भी परिस्तिति को बदलने के लिए इच्छा सक्ति के साथ ही बहुत कुछ इनोवेशन पर भी निर्भर करता है हजारों सालों के मानवजात की यात्रा लगातार इनोवेशन से ही इतने आधुनेक दोर में पहुँची है इसलिए इस महामारी पर जीत के लिए हमारी विशेश इनोवेशन भी बहुत बड़ा आधार है साथियों कोरोना के खिलाफ लड़ाई का यह रास्ता लंबा है एक ऐसी आपदा जिसका पुरी दुनिया के पास कोई इलाची नहीं है जिसका कोई पहले का अनुववी नहीं है तो ऐसे में नई नई चुनवतियां और उसके करण परिशानियां हम अनुववी कर रहे हैं यह दुनिया के हर कोरोना प्रभावी देश में हो रहा है और इसलिए भारत भी इससे अच्छुता नहीं है हमारे देश में भी कोई वर्ग ऐसा नहीं है जो कठिनाई में नहों परिशानी में नहों और इस संकट की सबसे बड़ी चोट अगर किसी पर पड़ी है तो हमारे गरीब, मद्दूर, स्रमीक मर्ग पर पड़ी है उनकी तकलीफ, उनका धर्थ, उनकी पीड़ा शब्दों में नहीं कही जा सकती हम में से कौन ऐसा होगा जो उनकी और उनके परिवार के तकलीफों को अनुभव न कर रहा हूँ हम सब मिलकर इस तकलीफ को इस पीड़ा को मा प्रयास कर रहे हैं, पूरा देश प्रयास कर रहा है, हमारे रेलिवे के साथ ही दिन रात लगे हुए हैं, केंद्र हो, राज्य हो, स्थानिय स्वराज की समस्ताय हो, हर कोई दिन रात महनत कर रहे हैं, जिस प्रकार रेलिवे के कर्मचारी आज जुटे हुए हैं, वे भी ए प्रकार से अग्रिम पंक्ति में खड़े कॉरोना वारियर्स ही है। लाखों स्रमिकों को ट्रेनों से और बसों से सुरक्षित ले जाना, उनकी खाने पिने की चिंता करना, हर जिले में कॉरंटाइन केंद्रों की व्यवस्था करना, सभी की टेस्टिंग, चैक अप, उपचार की व्यवस्था करना, ये साब काम लगातार चल रहे हैं, और बहुत बड़ी मात्रा में चल रहे हैं, लेकिन साथियों, जो द्रश्य, आज हम देख रहे हैं, इससे देश को अतीत में जो कुछ हुआ, उसके अवलोकन और भविश के लिए सीखने का आउसर भी मिला है, आज हमारे स्रमिकों की पीडा में, हम देश के पुर्वी हिस्से की पीडा को देख सकते हैं, जिस पुर्वी हिस्से में देश का ग्रोथ इंजिन बनने की ख्षमता है, जिसके स्रमिकों के बहुबल में देश को नई उचाई पर ले जाने का सामर्त है, उस पुर्वी हिस्से का विकास भहुत आवश्यक है पूर्वी भारत के विकास से ही देश का संतुलित आर्थिक विकास संभव है देश ने जब मुझे सेवा का अवसर दिया तभी से हमने पूर्वी भारत के विकास को प्राथफिक्ता दी है मुझे संतोष हैं कि बीते वर्षों में इस दिशा में बहुत कुछ हुआ है और अब प्रवासी मद्दुनों को देखते हुए बहुत कुछ नए कदम उठाना भी हावश्यक हो गया है और हम लगातार उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं जैसे कहीं स्थमीकों की स्किल मैपिंग का काम हो रहा है कहीं स्टार्ट अपस इस काम में जूटे हैं कहीं माईगिरेशन कमिशन बनाने की बात हो रही है इसके अलावा केंद्र सरकार ने अभी जो फैसले लिए हैं उससे भी गाउं में रोजगार स्वरोजगार लगुद्यों को से जुड़ी विशाल संभावनाएं खुली हैं इस फैसले इन स्थित्यों के समाधान के लिए हैं आत्म निर्भर भारत के लिए हैं अगर हमारे गाउं आत्म निर्भर होते हमारे कस्बे हमारे जीले हमारे राज्य आत्म निर्वर होते तो अनेक समस्याओं ने वो रूप नहीं लिया होता जिस रूप में वो आज हमारे सामने खड़ी है लेकिन अंधेरे से रोशनी की और बढ़ना मानुस्वभाव है तमाम चुनोतियों के बीश मुझे खुशी है कि आत्म निर्वर भारत पर आज देश में व्यापक मन्थन शुरू हुआ है लोगों ने अब इसे अपना अभियान बनाना शुरू किया है इस मिशन का नेत्रुत्व देश वासी अपने हाथ में ले रहे है बहुत से लोगों न ने तो ये भी बताया है कि उन्होंने जो जो सामान उनके इलाके में बनाये जाते हैं उनके पूरी लिश्ट बना दी है ये लोग अब इन लोकल प्रोडक्स को ही खरीद रहे हैं और वोकल्फ और लोकल को प्रमोट भी कर रहे हैं मेकिन इंडिया को बढ़ावा मिले इसके लिए सब कोई अपना अपना संकल्प जता रहा है विहार के हमारे एक साथी स्रिमान हिमान स्वी ने मुझे नमो एप पर लिखा है कि वो एक ऐसा दिन देखना चाहते हैं जब भारत विदेश से आने वाले आयात को कम से कम कर दें चाहे पैट्रोल डिजल इंधन का आयात हो एलेक्ट्रोनिक आइटम्स का आयात हो यूरिया का आयात हो या फिर खाद्य देल का आयात हो मैं उनकी भावनाओं को समझता हूँ हमारे देश में कितनी ही ऐसी चीजे बहार से आती हैं जिन पर हमारे इमान्दा टेक्सपेर्स का पैसा खर्च होता है जिनका वीकल्प हम आ और उना जिताय क्या है कि आने वाले दो वर्ष में वे अपने बैंबू प्रोडक को एक ग्लोबल ब्रैंड बनाएंगे मुझे पुरा भरोसा है आत्मनिर्भर भारत अभ्यान इस दसक में देश को नई उंचाई पर ले जाएगा मेरे प्यारे देश्वासियों कोरोना संकट के इस दौर में मेरी विश्व के अने एक नेताओं से बाचित हुई है लेकिन मैं एक सिक्रेट जुरूर आज बताना चाहूंगा विश्व के अनेक नेताओं की जब बाचित होती हैं तो मने देखा इन दिनों उनकी बहुत ज़्यादा दिल्चस्पी योग और आयुरुवेद के समन में होती है कुछ नेताओं ने मुझसे पूछा कि कुरोना के इस काल में ये योग और आयुरुवेद कैसे मदद कर सकते हैं साथियों अंतराश्टिय योग दिवस जल्द ही आने वाला है योग जैसे जैसे लोगों के जीवन से जुड़ रहा है लोगों में अपने स्वास को लेकर जागुरुकता भी लगातार बढ़ रही है अभी कुरोना संकट के दोरान भी ये देखा जा रहा है कि होलीवूड से हरिदवार तक घर में रहते हुए लोग योग पर भावध गंभीता से ध्यान दे रहे है हर जगह लोगों ने योग और उसके साथ साथ अरुवेद के बारे में और ज़्यादा जानना चाहा है उसे अपनाना चाहा है कितने ही लोग जिन्नों ने कभी योग नहीं किया वे भी या तो ओनलाइन योग क्लास से जुड़ गए हैं या फिर ओनलाइन वीडियो के माद्यम से भी योग सीख रहे हैं सही में योग, कम्यूनिटी, इम्यूनिटी और यूनिटी सब के लिए अच्छा है साथियों, कोरोना संकड के इस समय में योग आज इसलिए भी जाद आहम है क्योंकि ये वाइरस हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को सबसे अधाईक प्रभावित करता है योग में तो रेस्पिरेटरी सिस्टिम को मजबूत करने वाले कई तरह के प्राणायम है जिनका असर हम लंबे समय से देखते आ रहे हैं ये टाइम टेस्टिड टेक्निक्स हैं जिसका अपना आलग महत्व है कपाल भाती और अनुलोम बिलोम प्राणायम से अधिकतर लोग परिचित होंगे लेकिन बस्त्रिका, शितली, ब्रहामरी जैसे कई प्राणायम के प्रकार है जिसके अनेक लाब भी है वैसे आपके जीवन में योग को बढ़ाने के लिए आयुश मंत्राले ने भी इस बार एक अनोखा प्रयोग किया है आयुश मंत्राले ने माई लाइफ, माई योग नाम से अंतराष्टिये वीडियो ब्लॉग उसकी प्रतियोगीता शुरू किये है भारती नहीं, पूरी दुनिया के लोग इस प्रतियोगीता में हिस्सा ले सकते हैं इस में हिस्सा लेने के लिए आपको अपना तीम मिनिट का एक वीडियो बना करके अप्लोड करना होगा इस वीडियो में आप जो योग या आशन करते हुए, वो करते हुए दिखाना है और योग से आपके जीवन में जो बड़लाव आया है, उसके बाले में भी बताना है मेरा आप से अनुरोध है, आप सभी इस प्रतियोगीता में अवश्य भाग लें और इस नए तरीके से आंतर राष्टिय योग दिवस में आप हिस्सेदार बनिए साथियों, हमारे देश में करोड़ों करोड़ गरीब दसकों से एक बहुत बड़ी चिंता में रहते आए अगर बिमार पढ़ गए तो क्या होगा, अपना इलाज कराएं या फिर परिवार के लिए रोटी की चिंता करें इस तकलीब को समझते हुए, इस चिंता को दूर करने के लिए ही करीब देड़ साल पहले आविश्मान भारत योजना शुरू की गई थी कुछी दिन पहले आविश्मान भारत के लाभारतियों की संख्या एक करोड के पार हो गई है एक करोड से ज़्यादा मरीज मतलब देश के एक करोड से अधिक परिवारों की सेवा हुई है एक करोड से ज़्यादा मरीज का मतलब क्या होता है मालूम है एक करोड से ज़्यादा मरीज मतलब नौर्वे जैसा देश, सिंगापूर जैसा देश उसकी जो टोटल जन्संख्या है उससे दो गुना लोगों को मुप्त में इलाज दिया गया है अगर गरीबों को अस्पताल में भरती होने के बाद इलाज के लिए पैसे देने पड़ते इनका मुप्त इलाज नहीं हुआ होता तो उन्हें एक मुटा मुटा अंदाज है के पैसे खर्च होने से बचाये हैं मैं आउश्मान भारत के सभी लाभार्थियों के साथ साथ मरीजों का उपचार करने वाले सभी डॉक्टरों, नर्सेश और मेडिकल स्टाप को भी बधाई देता हूँ आउश्मान भारत योजना के साथ एक बहुत बड़ी विशेस्ता पॉर्टेबिलिटी की सुविधा भी है पॉर्टेबिलिटी ने देश को एक्ता के रंग में रंगने में भी मदद की है यानि बिहार का कोई घरीब अगर चाहे तो उसे करनाट का में भी वही सुविधा मिलेगी जो उसे अपने राज्य में मिलती इसी तरह मार्ष का कोई घरीब चाहे तो उसे इलाज की वही सुविधा तमिनाडु में मिलती इस योजना के कारण किसी खेत्र में जहां स्वास्त की ववस्ता कमजूर है, वहां के गरीब को देश के किसी भी कौने में उत्तम इलाज करानी की सहुलियत मिलती है। इन लाभार्थियों में ज्यादातर लोग ऐसी बिमारियों से पिडित थे जिनका इलाज सामान्य दवाओं से संभव नहीं था। इन में से सत्तर प्रतिशत लोगों की सरजरी की गई हैं। आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी तकलिफों से इन लोगों को मुक्ति मिली है। मडिपूर के चुरा चांदपूर में छह साल के बच्चे केलेन सांग उसको भी इसी तरह अविश्मान योजना से नया जीवन मिला है। केलेन सांग को इतनी छोटी उम्र में ब्रेन की गंभीर बिमारी हो गई। इस बच्चे के पिता दिहडी मद्दूर है और मां बुनाई का काम करती है। ऐसे में बच्चे का इलाज कराना बहुत कठीन हो रहा था। लेकिन आविश्मान भारत योजना से अब उनके बेटे का मुप्ति इलाज हो गया है। कुछ इसी तरह का अनुभव पुडी चेरी की अमुर्था वल्ली जी का भी है। उनके लिए भी अविश्मान भारत योजना संकट मोचक बन कर आई है। अमुर्था वल्ली जी के पती की हार्ट एटेक से दुखत मुर्ति हो चुकी है। उनके 27 साल के बेटे जीवा को भी हार्ट की बिमारी थी। डॉक्टर्स ने जीवा के लिए सर्जेरी की सलहा दी थी। लेकिन दिहारी मद्दूरी करने वाले जीवा के लिए अपने खर्ट से इतना बड़ा अपरशन करवाना संभवी नहीं था। लेकिन अमूर्था वली ने अपने बेटे का अविश्मान भारत योजना में रेजिस्ट्रेशन करवाया और नव दिनों बाद बेटे जीवा के हार्ट के सर्जेरी भी हो गई। साथियों मैंने आपको सिर्फ तीन चार गटनाओं का जिक्र किया। आविश्मान भारत से तो ऐसे एक करोड से अधिक कहानिया जुड़ी हुई है। कभी समय मिले तो ऐसे व्यक्ति से जरूर बात करिएगा जिसने आविश्मान भारत योजना के तहत अपना इलाज कनाया हो। आप देखेंगे कि जब एक गरीब बिमारी से भाहर आता है तो उसमें गरीबी से लड़ने की भी थाकत नजर आने लगी है। और मैं हमारे देश के इमानदार टैक्सपेर से कहना चाहता हूँ। आविश्मान भारत योजना के तहत जिन गरीबों का मुप्तेलाज हुआ है। उनके जीवन में जो सुख आया है, संतोष मिला है। उस पुन्य के असली हकदार आप भी है। हमारा इमानदार टैक्सपेर भी इस पुन्य का हकदार है। मेरे प्यारे देश्वासियों, एक तरफ हम महामारी से लड़ रहे हैं, तो दूसरी तरफ हमें हाल में पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में प्रकृतिक आपदा का भी सामना करना पड़ा है। पिछले कुछ हपतों के दोरान हमने पश्चिम मंगाल और उडिसा में सूपर साइक्रोन हमफान का कहर देखा। तुफान से अनेकों घर तबाह हो गए, किसानों को भी भारी नुक्सान हुआ। हालात का जाय जा लेने के लिए मैं पिछले हपते और उडिसा और पश्चिम मंगाल गया था। पश्चिम मंगाल और उडिसा के लोगों ने जिस हिम्मत और बाधूरी के साथ हालात का सामना किया है, प्रसौशनी है। संकट की इस गड़ी में देश भी हर तरह से वहां के लोगों के साथ खड़ा है। साथियों, एक तरब जहां पुर्वी भारत तुफान से आई आपदा का सामना कर रहा है, वहीं दूसरी तरब देश के कई हिस्से टिड्डियों या लोकस के हमले से प्रभावित हुए है। इन हमलों ने फिर हमें याद दिलाया है कि छोटा सा जीव कितना नुक्सान करता है। टिड्डी दल का हमला कई दिनों तक चलता है। बहुत बड़े क्षेत्र पर इसका प्रभाव पड़ता है। भारत सरकार हो, राज्य सरकार हो, कृशी विभाग हो, प्रसासन भी इस संकट के नुक्सान से बजने के लिए किसानों के मदद करने के लिए आधुनिक संसाधनों का भी उप्योग कर रहा है। नए नए आविशकार के तरब भी ध्यान दे रहा है। और मुझे विश्वास है कि हम सब मिलकर के हमारे क्रिशिक शेत्र पर यह संकट आया है उससे भी लुहा लेंगे बहुत कुछ बचा लेंगे मेरे प्यारे देशवासियों कुछ दिन बाद ही 5 जून को पुरी दुनिया विश्व परियावरन दिवस मनाएगे विश्व परियावरन दिवस पर इस साल की थीम है बायो डाइवर्सिटी याने जैव विविदिता वर्तमान परिस्तितियों में यह थीम विशेस रुपसे मह लोगडाउन के दोरान पिछले कुछ हपतों में जीवन के रप्तार थोड़ी धीमी जरूर हुई है लेकर इससे हमें अपने आसपास प्रकूति की समरुद्ध विवित्ता को जैव विवित्ता को करीब से देखने का आउसर भी मिला है आज कितने ही ऐसे पक्षी जो प्रदुशन और सोर सरावे में ओजल हो गए थे सालों बाद उनकी आवाज को लोग अपने घरों में सून रहे हैं अनेक जगहों से जानवरों के उन्मुक्त विचरण की खबरे भी आ रही हैं मेरी तरह आपने भी सोशल मीडिया में जरूर इन बातों को देखा होगा पढ़ा होगा बहुत लोग कह रहे हैं लिख रहे हैं तस्वीरे साजा कर रहे हैं कि वो अपने घर से दूर दूर पहाडियां देख पा रहे हैं दूर दूर जलती हुई रोशनी देख रहे हैं इन तस्विरों को देखकर कई लोगों के मन में ये संकल को उठा होगा क्या हम उन्द्रशों को ऐसे ही बना रख सकते हैं इन तस्विरों ने लोगों को प्रकृति के लिए कुछ करने की प्रेणा भी दिया है नदिया सदा स्वच्छर हैं और सुपक्षियों को भी खुल कर जीने का हक मिले आसमान भी साप सूत्रा हो इसके लिए हम प्रकूरते के साथ तालमेल बिठा कर जीवन जीने की प्रेना ले सकते हैं मेरे प्यारे देशवासियों हम बार-बार सुनते हैं जल है तो जीवन है जल है तो कल है लेकिन जल के साथ हमारी जिम्मेवारी भी है वर्षा का पानी बारिस का पानी यह हमें बचाना है एक-एक बूंद को बचाना है गाउं गाउं वर्षा के पानी को हम कैसे बचाएं परंपरा के बहुत सरल उपाय हैं उन सरल उपाय से भी हम पानी को रोक सकते हैं पांच दिन साथ दिन भी अगर पानी रुका रहेगा तो धर्ती मा के पास बुझाएगा पानी फिर जमिन में जाएगा वही जल जीवन के शक्ति बन जाएगा और इसलिए इश्वर्शारू तुमें हम सब का प्रयास रहना चाहिए कि हम पानी को बचाएए पानी को समुरक्षन करेए मेरे प्यारे देश्वासियों स्वच्छ परियावरन सीधे हमारे जीवन, हमारे बच्चों के भविश का विशा है इसलिए हमें व्यक्तिकत स्तर पर भी इसकी चिंता करनी होगी मेरा आप से अनुरोध है कि इस परियावरन दिवस पर कुछ पेड़ अवश्च लगाएं और प्रकूति की सेवा के लिए कुछ ऐसा संकल्प अवश्च लें जिससे प्रकूति के साथ आपका हर दिन का रिस्ता बना रहे हैं हाँ गर्मी बढ़ रही है इसलिए पक्षियों के लिए पानी का इंतिजाम करना मद भूलिएगा साथियों हम सब को ये भी ध्यान रखना होगा कि इतनी कठीन तपशा के बाद इतनी कठिनाईयों के बाद देश ने जिस तरह हालत सा भाला है उसे बिगडने नहीं देना है हमें इस लड़ाई को कमजोर नहीं होने देना है हम लापरवा हो जाएं साथानी छोड़ दें ये कोई विकल्प नहीं है कोरोना के खिलाब लड़ाई अब भी उतनी ही गंबीर है आपको आपके परिवार को कोरोना से अभी भी उतना ही गंबीर खत्रा हो सकता है हमें हर इनसान की जिन्गी को बचाना है इसलिए दोगज की दुरी चहरे पर मास्क हाथों को धोना इन सब सावधानियों का बैसे ही पालन करते रहना है जैसे अभी तक करते आये हैं मुझे पुरा विश्वास है कि आप अपने लिए अपनों के लिए अपने देश के लिए ये सावधानी जुरूर रखेंगे इसी विश्वास के साथ आपके उत्तम स्वास के लिए मेरी हार दिक्षु पामना है अगले मेने फिर एक बार मन की बात अनेक नए विश्वाओं के साथ जरूर करेंगे